नमस्कार सातियों मैं हूँ एड़गट शोक्षोद्री सातियों आपने कुछ क्यूशन किये थे मैं आपको आंस्वर दूँगा बिल्कुली शोटली तरीके से एक बाई पूछते हैं सर कतर में बुल्डोजर ओपरेटर रिटन हूँ सोरी कतर कतर में बुल्डोजर ओपरेटर सब्सक्राइब को बुल्डोजर फैस्वर नहीं है वेलिड इसलिए नहीं है कि आज से दो तीन साल पहले तक वेलिड था अब सो उस्टाइम सवुदि और कतर की अच्छी मित्रता थी अब उन्हें में खटास होने की वज़ए से पिछली बार लगबक 18 में यमन पे यूद भी छिड़ा था कतर में तो इस वज़े से उसमें दरार हो गई रिस्तों में तो उन्हों क्या कि फिर कुछक आपको पता दुस्मनी होती है तो उन्हों ने क्या किया कि सच्प्न को डग करना बंद कर दिया तो आप कतर जाते हो तो इंडिया का लाइसेस विलिड नहीं होता कतर के लिए सवधी का हो सकता है सवधी आप इंडिया लाइसेस से जा सकते हो वहाँ पर जोब भी मिल जाती है कतर में ऐसा नहीं है कतर के लिए दुबई का लाइसेस विलिड होता है सवधी का विलिड नहीं है बाकि और कंट्रिय का ह हो सकता है तो शेल्दी 182000 के करीब होती है चाली जार के सम्टिंग आप और टाइम करके इसमें कमा सकते हो बाकि सवधी रिटन का कतर में कोई इतना खास है नहीं ठीक है अब सवधी से आगे कतर जाना चाते हो तो महां जाके इंटर्वी देके लाइसस बना सकते हो उसके बाद तीन मंत का थ्री मंत का वीजा था सर दो मैने हो गया है खतम हो वीजा खतम हो गया इनका दो मैने चोटे भाई बिमार है उनका पेरिलाइजस हुआ है उसके डोक्टर ने जबाब भी दे दिया है और उन्होंने आने की भी कोशिस की अजेंट पैसा खा गया मलेशिया का और उनका चोटा भाई भी मिस कर रहा है प्लीज हेल्प मी यह आप विजिट में गए हो तो इतना बड़ा तो देखो इस्यू नहीं है आपके गर में प्रॉब्लम है यह प्रॉब्लम तहलां कि बहुत सारे लोगों को है ठीक है और यह तो एक जीवन का हिस्सा है इनको बरदा होता है आप निकल जाओगे पासपोर्ट है तो अच्छी बात है नहीं है तो आप आउट पास बनवा लीजिए इस पेसल पास से या गोवर्मेंट जो भी नियम करती है वो जुर्माना वां पर जमा करवा के आप आराम से निकल जाओगे जनुरी में आप घर पहुंश सकते यह option है मैं आपको दे सकता हूँ इसके लिए मैं कुछ अलग से सोचा एक दो दिन में मैं वीडियो भी डालूँगा ठीक है अनील लेगी जी पूछते हैं चरा आप बताएं कि मैं बार्मी पास हूँ और मैं सस्ते विरोपियन कंट्री जाना चाहता हूँ कोई मलेशिया के सस्ता कैसे मान लेगा मलेशिया के बजट में तो मलेशिया ही जा पाओगे वो सस्ती विरोपियन के चक्कर में पैसा मत कराब कर देना मैं तो बार बार आपको यह बोलूँगा क्योंकि लोग बैठे हैं 50,000 में बेच दूँ लाग रुपे में कनेटा पहुंचाने वाले बै ठीक है उनसे मिल लेना 20,500 में बेच देते हैं बाकितन का सेलली से कटवा लेंगे वो अपने आप बड़े मुके संबानी के उलाद है वो ठीक है तो इनके चक्कर में मत पढ़ना भाईया जैसी अपनी केपीशिटी है उसी के कोडिंग उसी कंट्री को सुन लो ताकि से सही नहीं है यह आशिप खान पुछते हैं भाई गोवर्मिंट सजा नहीं देती क्या इन्होंने यह पूछा है इंडिया आते हैं तो गोवर्मिंट सजा बिल्कु सजा भाईया यही है जो इलिगल वर्कर है बैठें बिचारे काफी टाइम से पासपोर्ट उनके पास नह सजा नहीं कहोगे तो क्या कहोगे गोवर्मिंट वैसे कोड़े नहीं मारती है मलेशिया की ठीक है यह सजा इसी में आपको एसास हो जाता है कि अपन सजा भुगत क्या है बाकि कोई वैसे कोई सजा नहीं है और सजा पुलिस इम्मिग्रेशन के इन्लिगल वर्कर दखे चड अपाइर बट पासपोर्ट रिन्यू नहीं हुआ अब इनलीगल हूं वापस आना चाहता हूं कैसे आऊ वापस ऐसे ऐसे जाना है कि डिपोर्ट ना हूं ऐसा हो सकता है क्योंकि बाद में मुझे कनेडा जाना है कोई प्रोब्लम तो नहीं आएगी बहिया देखिए आप इन मुझकिल तो है मैं तो इतना आसान मानता नहीं हूं आप अगर जाना चाहते हो तो जा सकते हो बाकि कोई दिक्कत नहीं है ब्लेक लिस्ट तो होगे नहीं स्पेसल पास लगवा गया आ सकते हो तो सातियों यह कुछ से आपने क्यूशन किये थे मैंने आपको अंस्वर दिये है ठीक है बाई और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेर दूसरों सातियों कर दिया अगरो यार अपने लोगों को ताकि थोड़ा बहुत उनको भी नोलेज मिल सके ठीक है आप देख रहे हो आपके दस साती नहीं देख रहे हैं तो उनको वाट्ट सब्सेंड कर दो कि आपको नहीं नहीं जानकरी हैर रोज घर बेटे मिलती रहे ठीक है साती हो तो चैनल सब्सक्राइब करें वीडियो अच्छा लेगे लाइक और शेर करें नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलते हैं जहीं बंदेमाद